हर पड़ोसी को गाली गलौच मतलब ऐसी गाली गलौच मियाँ बीबी तक भी नहीं सुन सकते, बेटे और बेटी तो सुने कैसे।
अच्छा अच्छा।
पूरे समाज का, यहाँ बस्ती का उसने जीना दुर्भर कर रखा था और सरपंच तक हाथापाई ईंट मार चुकी थी वो।
हम्म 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 हम्म। Public Media Haryana देखने वाले सभी दर्शकों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। मैं मेनका देसवाल आज हम पहुंचे हैं गोहाना क्षेत्र के अंदर जो लाठ गांव है वहां पर जहां पर चांद नाम के युवक की डेथ हो जाती है। पूरी घटना किस प्रकार होती है, क्या घटना भाई साहब के साथ होती है, सारी जानकारी परिजन यहाँ बैठे हैं, हमारे बड़े हैं, चाचे ताऊ हैं, माननीय हैं, उनसे लेंगे। नमस्कार ताऊ।
नमस्कार।
नमस्कार ताऊ।
नमस्कार।
जो ये चांद कुमार है ये आपके क्या लगते हैं?
मेरे छोटे भाई थे।
छोटा भाई था। क्या घटना हुई था शुरू से बताओ एक बार।
ये घटना इनका आपस में मियाँ बीबी का झगड़ा रहता था।
हम्म हम्म हम्म।
तो ये
मियाँ बीबी का तो देखो औंधी जांदी रवे हैं, क्या कारण था जिसके कारण झगड़ा रवा था?
उसका मेन मकसद था इस प्रॉपर्टी को हड़ना, चांदगी को,
अच्छा।
जो उसके दिमाग में चल रही थी कि इसको रास्ते से हटाया जाए और यह प्रॉपर्टी हड़प ली जाए।
हम्म हम्म। अच्छा, मतलब किसका मकसद था? वाइफ का?
हाँ, अंकिता,
वाइफ का नाम क्या है? अंकिता है। कहाँ की रहने वाली है?
उत्तराखंड की।
मतलब अपना हरियाणा की नहीं है, उत्तराखंड की है।
ना, उत्तराखंड की।
अच्छा, दोनों के बीच जो झगड़ा दोनों के बीच में शादी के बाद से था या फिर अब हाल फिलहाल में प्रॉपर्टी को लेकर था?
नहीं, शादी से तो था जो जिसके कारण उसने वो मियाँ बीबी और ब, उसका एक बच्चा था, वो रहते थे।
हम्म हम्म हम्म
उसके हालात को देखते हुए उसने बच्चे को, हमारी भांजी है बुटाना गांव में ब्याह रखी है, उसके पास छोड़ दिया।
हम्म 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 हम्म, अच्छा।
बड़े भाई पहले भी बाहर रहते थे, हमारे चाचा जी और चाची जी भी उससे तंग होकर गांव छोड़ गए, उसी के पास चले गए बहादुरगढ़
हम्म हम्म। बदल मतलब जो सास ससुर अंकिता के वो अपने बड़े बेटे के पास चले गए थे, जेठ के पास, अंकिता के पास।
चले गए। हाँ, तो वहाँ चले रहे, लेकिन उनका घरेलू फिर भी आपसी झगड़ा होता रहा।
हम्म
पिछले कुछ दिन से और ज़्यादा हैवी थी वो,
हम्म हम्म। अच्छा, जो ये अपने माननीय अब तो खैर स्वर्ग में है, आप नरक में हाँ, कोई दारू दूरू भी पी लिया करते?
पी लेते थे कभी कभी, पहले तो कभी कभी पी लेते थे, लेकिन ये पिछले कुछ दिन से उससे तंगी में, क्योंकि समाज में उसने इतनी गिरावट पैदा कर दी थी उसके प्रति, उसका जो व्यवहार था हर अड़ोसी पड़ोसी पूरी कॉलोनी को तबाह कर रखा था।
हम्म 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 हम्म। अच्छा, कितने साल पहले हुई थी अम, भाई साहब की शादी?
मेरे ख्याल में दस दस साल, नौ दस साल पहले हुई थी।
नौ दस साल। अच्छा, एक तो न्यू कही कर हम मर्द वीर में देखो सब में हो जा झगड़े ओंदी रहे तू तू मैं मैं।
हम्म।
एक तो है सिर्फ दारू पीने का कारण भाई कया सुनी हो गई या फिर कोई इसका ते अलावा भी का कोई या तो नहीं था कि लगाया था और चक्कर तो नहीं था।
नो एक्स्ट्रा फेवर था उसका, लेकिन उस, हम तो उसको न्यो माने ये बेवकूफ़ है, लेकिन उसका दिमाग मैं कहूँगा सातिराना दिमाग था।
मैरिटल कुछ नहीं था। अच्छा। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और वो हर पड़ोसी को गाली गलौच, मतलब ऐसी गाली गलौच मियाँ बीबी तक भी नहीं सुन सकते, बेटे और बेटी तो सुने कैसे।
अच्छा अच्छा।
पूरे समाज का, यहाँ बस्ती का उसने जीना दुर्भर कर रखा था और सरपंच तक हाथापाई ईंट मार चुकी थी वो।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। मतलब अगर न्यू कोई करा ना उग्र रूप की थी बहुत लड़न न तैयार रही कर दी।
उग्र रूप, उग्र रूप की थी।
हम्म हम्म।
और ये ये नहीं, उसका बैकग्राउंड भी क्रिमिनल है, क्योंकि सामने वाला जो घर है वो हमारे चाचा जी हैं, वो हमारी चाची थी, उसके सिर में ईंट मार दी थी, सिर फट गया था।
हम्म। अच्छा। हम्म हम्म हम्म। अच्छा अच्छा मतलब ईब जो अपने चांद भाई साहब की डेथ हुई है ना वो कैसी हुई है?
वो वही जी खुद उसने फ़ोन किया है, झगड़ा हो गया।
हम्म हम्म।
यहाँ पुलिस आई हमारे सामने, हम पुलिस को देख कर आगे, इनको ये बाहर से इस यहीं इस दासे में खड़े हो गए आगे।
हम्म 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 हम्म
उसकी आदत थी गाली गलौज देना, पुलिस वालों को भी गाली देना।
हम्म हम्म।
और चांद का लगी हुई थी जी चोट,
अच्छा पहले चोट लगी हुई थी इस घटना।
उसी ने मारी हुई थी।
अच्छा।
यहाँ खड़े हो गए, उस पुलिस वालों ने देखा भाई इसके आँख पे भी चोट है, कुछ सर में भी दिखाई दे रहा है जानो चोट है।
हम्म हम्म। हम्म
ये कैसे हुई? इसने पूछी भाई तेरे कैसे चोट लगी? याद है कहे मेरे को मारा
हम्म हम्म
और तू तो हमने दिखाई दे रहा है चोट लगी हुई, एक ये इसने मारी है।
हम्म हम्म
उससे पूछा कहा मैंने मारी।
हम्म हम्म। मतलब चोट कैसे मारी मैं वही पूछना चाहती हूँ।
आपसी झगड़े में
नहीं किस हथियार से मारी?
ईंट ऐट मारी उठा के।
ईंट है,
मतलब भाई तो तो मतलब चाची थी जो उसका भी ईंट मारी इसने और जो अपना हस्बैंड है उसके भी ईंट मारी मतलब ईंट मारने का तो इसका काम था।
हाँ मतलब इसका मेन हथियार था ईंट, धोखे से एक, सामने से एक, पीछे से अगले का ईंट मारो सिर पाड़ दो।
हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म। मतलब इसका मेन हथियार ईंट था।
अड़ोसी पड़ोसियों के पास भी नहीं ईंट मार के फेंकी है, उस दिन भी पुलिस आई है, उनने भी तंग हो गए, इनसे फ़ोन किया है।
हम्म हम्म हम्म।
तो इसका यही एक हथियार था।
हथियार था। हम्म हम्म।
मैं
मतलब आप यूँ कहना चाहो कि ना तो या किसी अड़ोसी पड़ोसी गला बनाई कर दी, ना या अपना आदमी गला बनाई कर दी, ना या सासू ससुरिया गला बनाई कर दी।
ना मतलब ना किसे
अच्छा, जो बेटा था वो भी अपनी बहन जी का छोड़ रखा।
मतलब इसके डर के इसके हालात को देखते हुए वो भांजी के पास छोड़ रखा था।
हम्म हम्म हम्म।
ये लिए
कदे मतलब बीच बचाव करने की कोशिश करी है सासू ससुरिया ने?
सासू ससुरे के रहते हुए ते एक दो दफा नौबत आई, यही भाई समझा बुझा के माँ बाप तो यही है भाई, झगड़ा अच्छा नहीं, फलान नहीं।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन उन सासू ससुरों को भी इतना तंग कर दिया कि मजबूरी में उन्होंने गांव छोड़ना पड़ा।
हम्म हम्म। अच्छा, जो ये चांद भाई साहब है, ये काम के करे करते?
अपना खेती बाड़ी पशु पालन,
पशुपालन करे करते। मतलब घर में दोनों मर्द वीर थे, उसके अलावा तीसरा कोई आदमी नहीं था।
उसके अलावा कोई नहीं, कोई नहीं था जी।
जब इसने चोट मारी है अपना आदमी का, या फिर यूं कह लीजिए चांद का इसमें जो झड़प हुई है, उस तक कितने दिन बाद पुलिस को पता चला है?
जिस दिन ये झगड़ा होया ना उन घर में बता रहा, पुलिस आई शाम के पाँच बजे।
हम्म हम्म।
इसने बोला मेरे को चोट लगी हुई है, वो तहकीकात कर ली भाई तेरे कैसे लगी।
हम्म हम्म
उसके बाद उसने बोला मेरा चोट लगी हुई है, बोले अपना मेडिकल जा, हम क्या ले रहे, अब तुम बैठा ले चलो।
हम्म हम्म हम्म
वो बोले हमने बारात में ले जानी है, बहन चो यो रास्ता पड़ा जा।
हम्म। मतलब चोट लग भी रही थी या वह वैसे ही पुलिस बुलाना चाहे थी आ, कम, घर में देखो चांद का भी हो।
हाँ, हमने तो दिखने वाली इसके कोई चोट नहीं दी।
अच्छा।
उसके बाद पुलिस चली गई, वो यहाँ से रफू चक्कर होगी।
हम्म हम्म। अच्छा।
पहली तारीख को शाम ने गई, कहाँ रही, दो तारीख का भी हमने नहीं बेरा, तीन तारीख को बारह बजे वो आती है।
हम्म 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 अच्छा।
और वो जो हमारी भांजी थी वो बुटान ब्याह रखी है, वो तकरीबन इनके हालात को देखकर रोजाना अपने मामा से हालचाल पूछ लिया करती।
हम्म हम्म
तो जब उसने दो दिन टेलीफोन नहीं उठाया,
हम्म
उसने एक हमारे भाई और हैं युद्धवीर सिंह, उनके पास टेलीफोन किया, मामा मेरे मामा का जवाब नहीं आ रहा।
हम्म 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 हम्म। क्योंकि बेटी यार रोज जे कांटेक्ट में रही कर दी।
हाँ, तो आप घर जाकर देखो।
हम्म हम्म।
जब वो घर आए तो उनने देखा, आगे देखा तो अंदर से गेट बंद था।
अच्छा, एक बार मैं उर... हम्म हम्म। हम्म।
हर आदमी अड़ोसी पड़ोसी से डरता था।
हम्म हम्म।
उसने दरवाज़ा ना तोड़ने की बजाय उल्टा उसके पास फोन किया, उस लड़की के पास, अपनी भांजी के पास,
मामी के पास। अच्छा, मामा ने करया फोन?
मामा ने, बेबे
मतलब जब वो फरार हुई जब तक जीवित था वो?
नहीं हमने नहीं मालूम,
अच्छा।
दूसरा मामा है।
अच्छा, दूसरा मामा ने, युद्धवीर जो आप कह रहे।
दूसरा मामा है युद्धवीर चा, चाचा का लड़का
युद्ध भी तो फोन आओ बन जीगा
हम्म हम्म हम्म।
भांजी का।
जब इसने
जब इसने दोबारा उसके पास फोन किया, अक अंदर से दरवाज़ा बंद है, दरवाज़ा हम तोड़ नहीं सकते, क्यों उसका डर।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तब उसने बोला बटेऊ ने, मामा आप दरवाज़ा तोड़ दो, को बात होगी दाम है।
हम्म हम्म हम्म। क्योंकि बेटी रोजे बात करे कर दी, लगभग हो जाए कर दी।
हाँ, फिर दरवाज़ा तोड़ा, अंदर जाकर उसके हालात देखे, वो बेसुध।
हम्म हम्म।
इब हम तो बेसुध कहेंगे, वो तो डॉक्टर ही बताएं डेड है क्या है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
बेसुध हालात में उसके मुंह से खून बह गए, सूख चुका था।
अच्छा।
खानपुर पीजीआई ले गए, वहाँ उन्होंने रेफर रोहतक कर दिया।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
रोहतक रेफर
लगभग कितनी उम्र थी मृतक की?
अड़तालीस
अड़तालीस साल थी।
सैतालीस साल।
मतलब फिर जब आप ये कह रहे हो कि मतलब पुलिस उसने खुद बुलाई थी, जो मृतक की पत्नी है, पुलिस ने नहीं देखा मतलब किस हालात में है?
पुलिस, पुलिस जिस दिन बुलाई है तो पहली मार्च की बात है,
हम्म हम्म।
और पुलिस वापस चली गई जब तो चांद भी यहाँ खड़ा था और वो अंकिता भी यहाँ खड़ी थी, जीवित था वो।
अच्छा, मतलब जीवित थे जब तो। ठीक।
उसके बाद वो हॉस्पिटल में चली गई, वो अंदर चला गया। फिर उसके बाद तीन तारीख तक किसी ने नहीं पता क्या हुआ, कैसे हुआ, क्या क्या उसने खाया, क्या पिया, क्या किया।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
ये तो वहाँ से बुटाना से फोन आने के बाद वो आए हैं और तब देखा है कि इस हालात में है।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा, जब लेके गए हॉस्पिटल में सांस थी रह रही थी या फिर डेड डेड थे?
नहीं, मैं नहीं कह सकता क्योंकि मैं उस टाइम मौके पर हाजिर नहीं।
था मौके पर थी नहीं।
नहीं नहीं आड़े तो बुटाना गए तो इस हॉस्पिटल में रोहतक गए गए ना।
हम्म। चलो आपने देखो सारी वीडियो देख ली है।
नहीं, आप तो उस टाइम
चांद के बड़े भाई थे, मतलब जो मेरे तक ताऊ के लड़के हैं हमारे, तो देखो ताऊ हैं, इतनी उम्र के हो रहे हैं।
हाँ, ताऊ के लड़के। हम्म।
इन्होंने घटना की पूरी जानकारी दी है कि जो चांद की वाइफ थी वो बहुत उग्र स्वभाव की थी, यानी कि लड़ाकू स्वभाव की थी। कई दिन तक आपस में झगड़ा भी रहे करदा, बाकी अड़ोसी पड़ोसियों का भी इनको कहा है ईंट मारे कर दिया आपको, वो बोले कर दे दो तो अड़ोसी पड़ोसी डरे कर दे।
हाँ बिल्कुल, जो बोला था मेरा ये साथ में ही घर है दूसरे का, जिस कारण उन्हें पुलिस बुलाई थी तब भी वो और आगे नाम ले रही थी, मैं नम पीट दी, मैं फलान कर दिया।
हम्म हम्म हम्म।
वो तो चांद का भी हमें पता जब चला जब उसने चांद ने खुद उसका नाम लिया है, अकी इसने मारा है मेरे।
अच्छा। हम्म हम्म। और फिर क्या होया कि थोड़ी बहुत ड्रिंक कर ले करदा कभी कभार जो है, लेकिन उसका काम था रोज का लड़ाई का, जो चांद की वाइफ है, और दोनों के बीच में झगड़ा होया है और उसने ठेका उसका कुछ हिस्सा मारा है जिसके कारण वो दो दिन तक बेहोश पड़ा रहा, यही कहना है ना?
हम्म। हमने के पता जी एक्सपायर हो रहा था, बेहोश था हमने दे।
मतलब चोट लगी हुई थी, ये तो आप कह रहे हो ना?
हाँ चोट, हाँ पहले भी लगी हुई थी उसके।
पहले भी लगी हुई थी। तो जब गांव वाले ने संभाला, गांव वाले भी डरदे आए नहीं करते घर पे।
हम्म।
दो तीन दिन बाद भांजी ने संभाला है और जब वो अस्पताल लेकर गए हैं तो तब तक जो चांद की सांसें थी वो थम चुकी थी। आप देख रहे हो हरियाणा में हर रोज इस तरह की जो क्रूर घटनाएं हुए हैं, जो अपने जो कही करा हरियाणा में तो एक भाईचारा अपनापन जो कही करा प्यार के रिश्ते होए करते में कहीं न कहीं टूटते नजर आ रहे हैं, खत्म होते नजर आ रहे हैं। मर्द बीर का गला बनाया कर राजी नहीं, बीर मर्द गला बनाया कर राजी नहीं, एक दूसरा ने खान पे तुल रहे हैं और इस तरह झगड़े बढ़ रहे हैं कि आदमी औरत की जान लेने पर उतारू है और यू मामला आपका शामी है, औरत आदमी की जान लेने पर उतारी है। बाकी आपने सारी घटना देख ली है, कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर देना और इस प्रकार की घटना पे किस प्रकार लगा लाई जाए यू भी कमेंट करना। और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो लाइक कर दियो, चैनल सब्सक्राइब कर दियो। बाकी और भी अपने बड़े चाचे ताऊ हैं, क्योंकि भाई साहब में थोड़े से ताऊ जी हैं जो थोड़े भावुक हो गए हैं, क्योंकि छोटा भाई था, लाजमी सी बात है। इनता अपने चाचे ताऊ हैं, इनता और लेंगे थोड़ी जानकारी। बाकी इस खबर ना आप शेयर कर दे रही हो और।